हेलो स्टूडेंट, आज हम लोग क्लास 11th का मैथ चैप्टर 3 देखेंगे, Trigonometry फंक्शन। तो समझते हैं हम लोग का जो हम लोग का जो Trigonometry क्या होता है और इसमें हम लोग को क्या क्या पढ़ना है, इसमें चलिए हम लोग देखते हैं, इसको Introduction क्लास देखेंगे। तो चलिए यहाँ पे समझते हैं। जो हम लोग आता है ट्राई, ट्राई मतलब क्या होता है थ्री, ठीक है, और मेट्री का मतलब होता है मेजरमेंट। तो थ्री साइड के मेजरमेंट को हम लोग क्या कहते हैं, Trigonometry कहते हैं, ठीक है। अब इसमें हम लोग को क्या देखना है, एंगल्स के बारे में, ठीक है, किसके बारे में, एंगल। एंगल क्या होता है, ठीक है, एंगल। तो यहाँ पे हम लोग देखते हैं measure of rotation, measure of rotation of a ray about initial ray, about initial ray, initial ray, ठीक है। यह हम लोग समझते हैं, ठीक है। एंगल किसको बोलते हैं मैं समझाता हूँ ताकि आपको जल्द समझ। जैसे कि मान लेते हैं हम लोग का ये क्या है, ये इनिशियल साइड है, इनिशियल इनिशियल साइड है हम लोग का, ये ओ दे देते हैं, इसका नाम ए दे देते हैं। ये हम लोग का ओ क्या है, वर्टेक्स है, ठीक है। वर्टेक्स इसको बोलते हैं, आप सभी जानते हैं, जहाँ दो लाइन आपस में एक जगह मिलती है उसको हम लोग क्या कहते हैं, वर्टेक्स। ये हम लोग इसका दे देते हैं बी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए हम लोग कौन सा टर्मिनल साइड है, ठीक है, टर्मिनल साइड कर देते हैं, टर्मिनल साइड। तो देखिए हम लोग क्या कहेंगे, जो हम लोग का इनिशियल साइड है, ठीक है, और ये मान लीजिए यहाँ पे था एक इनिशियल साइड हम लोग का, ठीक है, इसको हम लोग ने क्या किया, रोटेशन करा दिया, यहाँ से यहाँ करा दिया रोटेशन, ठीक है, कितना हो गया ओ से बी। तब इनके बीच में जो रोटेशन हुआ है, इनके बीच में जो ये रोटेशन हुआ है, इसी को हम लोग क्या कहते हैं, एंगल कहते हैं, ठीक है। यहाँ पे समझते हैं, ठीक है, या तो हम लोग कह सकते हैं measure of rotation of a ray about initial ray. किसी इनिशियल रे के रेस्पेक्ट में कोई रे घूमती है, ठीक है, ये हम लोग के इनिशियल रे, इनिशियल साइड कर दिया, ठीक है ना, कोई दिक्कत नहीं है, रे रख दीजिए, साइड कर दीजिए। अगर हम लोग ने रे लिखा है तो इसको चलिए रे कर देते हैं हम लोग। अगर अगर हम लोग का क्या है, जब किसी इनिशियल रे के रेस्पेक्ट में, किसी इनिशियल रे के रेस्पेक्ट में, ऐसा इनिशियल साइड के रेस्पेक्ट में में कोई साइड क्या करता है, घूमती है, कोई साइड क्या करती है, घूमती, जब इनिशियल साइड के रेस्पेक्ट में कोई आ, साइड क्या करती है, घूमती है रेस्पेक्ट में, तो वो जितना डिग्री घूमती है, ये जितना डिग्री घूमती है उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एंगल कहते हैं। यहाँ पे हम लोगों ने रे लिख दिया था, तो हम लोग इसको, अगर हम लोग इसको साइड कर देते, चलिए यहाँ पे साइड है तो हम लोग यहाँ पे क्या कर देते, साइड कर देते, ताकि आपको समझने में कोई दिक्कत ना हो, ठीक है।
मान लेते फिर से मैं समझा रहा हूँ, किसी इनिशियल साइड के रेस्पेक्ट में कोई साइड घूमती है, ठीक है, इनिशियल साइड के इसके रेस्पेक्ट में कोई साइड घूमती है तो उस जितना डिग्री घूमती है, ये जितना डिग्री घूमती है उसे हम लोग क्या कहते हैं, एंगल कहते हैं, ठीक है। इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा। ये हम लोग का इनिशियल साइड था और हम लोग का क्या था, टर्मिनल साइड था। ये जैसे ओ से ए तो हम लोग का क्या किया, यहाँ से यहाँ गया, ओ से बी चला गया, ठीक है। तब इनके बीच में जो रोटेशन वो उसी को हम लोग क्या कहते हैं, एंगल कहते हैं। इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा। अब एंगल भी क्या होता है, हम लोग का पॉजिटिव भी होता है, नेगेटिव भी होता है, ठीक है। हम लोग ने बचपन छोटा टाइम में केवल पॉजिटिव एंगल देखा था, लेकिन अब हम लोग क्या देखेंगे, नेगेटिव एंगल्स भी देखेंगे। तो चलिए समझते हैं हम लोग क्या होता है ना। ये हम लोग क्या कर लेते हैं, हम लोग इनिशियल साइड ले लेते हैं, हम लोग का ये इनिशियल इनिशियल साइड कर देते हैं और ये ऊपर में हम लोग क्या कर देते हैं, टर्मिनल साइड, टर्मिनल साइड, ठीक है। अगर हम लोग का जब रोटेशन के यहाँ पे एंगल में जो रोटेशन कैसे इधर जा रहा होगा, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज, जब हम लोग का यहाँ पे कैसे जा रहा होगा, एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है। जब हम लोग का एंटी क्लॉकवाइज होगा तो हम लोग का जो एंगल का जो जो तब हम लोग जो एंगल होगा वो क्या होगा, नेगेटिव होगा। यहाँ पे मैं लिख देता हूँ एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, एंटी क्लॉकवाइज हम लोग का कैसा है, देखिए यहाँ पे एंटी क्लॉकवाइज है, तब हम लोग का तो हम लोग का एंगल कैसा होगा, पॉजिटिव एंगल होगा। क्या होगा, पॉजिटिव एंगल होगा। जब हम लोग का पॉजिटिव एंगल कब होगा, जब हम लोग का एंटी क्लॉकवाइज होगा, ठीक है। और जब हम लोग का क्लॉकवाइज होगा, क्या होगा, क्लॉकवाइज, ठीक है। यहाँ ओ दे देते, ए दे देते और इसको बी कर देते, ठीक है। अब हम लोग का कैसे हो रहा है, क्लॉकवाइज में देखिए, क्लॉकवाइज यहाँ से ऐसे रोटेशन हो रहा है, घड़ी जैसे घूमती है, ठीक है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, घड़ी जैसे हम लोग का, तो घड़ी किधर घूमती है, इधर घूमती है, ठीक है। अगर हम लोग का इधर इधर घूम रहा है तो हम लोग का क्या होगा, ये क्लॉकवाइज होगा, तो हम लोग का कैसे एंगल कैसा बनेगा, नेगेटिव। और अगर एंटी क्लॉकवाइज घूमेगा, ठीक है, ऐसे घूमेगा एंटी क्लॉकवाइज, ठीक है, तब हम लोग का क्या होगा, ये ये क्या कर रहा है, उल्टा घूम रहा है, ठीक है ना। जब हम लोग का एंटी क्लॉकवाइज होगा तो हम लोग का एंगल क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ठीक है। इस बात का आप हमेशा याद रखिए। यहाँ पे क्लॉकवाइज लिख देता हूँ मैं, क्लॉकवाइज में हम लोग का एंगल क्या होगा, नेगेटिव होगा। क्लॉकवाइज में हम लोग का एंगल नेगेटिव होगा और एंटी क्लॉकवाइज में एंगल हम लोग का पॉजिटिव होगा। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, मान लीजिए हम लोग को थर्टी डिग्री का एंगल बनाना है, थर्टी डिग्री का एंगल बनाना है, तो हम लोग क्या करेंगे, ऐसे करेंगे, ठीक है। ये हम लोग का कितना डिग्री का बन जाएगा, थर्टी डिग्री का एंगल बन जाएगा, ओ ए और यहाँ पे कर देते बी। अगर हम लोग को माइनस थर्टी डिग्री का बनाना हो तो हम लोग क्या करेंगे, ऐसे कर देंगे हम लोग का भी। देखिए अभी क्या था, एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा था, अब क्लॉकवाइज घूमेगा तो नेगेटिव हम लोग का हो जाएगा। यहाँ हम लोग दे देते ए ओ और यहाँ नाम दे देते बी, ठीक है, माइनस थर्टी डिग्री का हो जाएगा, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं, अब जो हम लोग का एंगल को हम एंगल को हम लोग दो चीज़ से मेजर करते हैं, एक होता है डिग्री और दूसरा होता है रेडियन। डिग्री तो आपने नाम सुना होगा, रेडियन शायद आप लोग बहुत से स्टूडेंट ने नाम नहीं सुना होगा, तो आप अभी हम लोग सुन लेते हैं रेडियन है क्या चीज़, ठीक है। सबसे पहले डिग्री के बारे में देखते हैं। डिग्री हम लोग जानते हैं, ठीक है, डिग्री हम लोग जानते हैं क्या होता है, बचपन से पढ़ते आ रहे हैं हम लोग डिग्री के बारे में। जैसे मान लीजिए हम लोग का क्या एक इनिशियल साइड है, ठीक है, इनिशियल साइड है। अब ये क्या कर रहा है, यहाँ से घूमते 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 क्या किया, एक पूरा रोटेशन लगा लिया, घूमते घूमते वापस इसी इधर ही आ गया। तब इसके बीच में जो हम लोग का सेंटर में जो एंगल बने वो कितना डिग्री का बनेगा, वो हम लोग का बनेगा कितना डिग्री का बनेगा हम लोग का, ऐसे घूमते घूमते यहाँ से ए से घूमा और घूमते घूमते वापस ए पे आ जाएगा, तो कितना डिग्री सेंटर में कितना डिग्री का एंगल बनेगा हम लोग का, 360 डिग्री का हम लोग का क्या बनेगा, एंगल बनेगा। कितना डिग्री का एंगल बनेगा, 360 डिग्री का एंगल बनेगा। तो हम लोग डिग्री मेजर के बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। तब हम लोग यहाँ पे देखेंगे, ये मैंने आपको बताया कि जब जैसे ही घूमेगा यहाँ से यहाँ घूमते वापस ए से स्टार्ट किया घूमना वापस ए में आ जाएगा, तो एंगल में कितना डिग्री का एंगल बनेगा हम लोग का, इस सर्कल में 360 डिग्री का एंगल बनेगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखते हैं, अब हम लोग क्या कहेंगे, वन डिग्री, ठीक है। अगर पूछेंगे वन डिग्री क्या, क्योंकि हम लोग का डेफिनेशन में पूछेगा, क्योंकि हम लोग को वन डिग्री का ज़रूरत पड़ता है, तो डिग्री का इसका डेफिनेशन क्या हो जाएगा हम लोग का, रिवोल्यूशन नहीं सॉरी रोटेशन ना, रोटेशन, क्योंकि हम लोग रोटेशन कर रहा है तो हम लोग यहाँ कर देते हैं rotation of one by three three hundred sixty of a complete revolution, फिर कंप्लीट रिवोल्यूशन रिवोल्यूशन। चलिए समझते हैं ना, पूरे रोटेशन का, ठीक है, पूरे रोटेशन का one by one by sixty part को हम लोग क्या कहेंगे, पार्ट को हम लोग क्या कहेंगे, वही हम लोग क्या होगा, वन डिग्री होगा, ठीक है। अगर हम लोग ये हम लोग का क्या है, ये हम लोग का एक था सर्कल था, उसमें हम लोग क्या करता था, इसको इसके बीच में कितना डिग्री का एंगल बन रहा था, 360 डिग्री का एंगल बन रहा था। अगर हम लोग इस सर्कल को क्या करेंगे, 360 पार्ट में क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, कितना पार्ट, कितने पार्ट में, three hundred sixty, three hundred sixty part में क्या कर दें, इसको हम लोग डिवाइड कर देंगे, तब हम लोग का क्या होगा, डिवाइड कर दिया हम लोग ने, क्या कर दिया, डिवाइड कर दिया। अब यहाँ पे देखिए एक एंगल को ले रहे हैं हम लोग, इस एंगल को, ठीक है, इस एंगल को ले रहे हैं हम लोग, इस एंगल को, ठीक है। अगर हम लोग जब इस एंगल को ले रहे हैं, मान लेते हैं अभी तो ये छोटा सा दिख रहा है, लेकिन हम लोग इसको मान थोड़ा जूम कर लिया, थोड़ा बड़ा दिख रहा है, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, इस एंगल को भी हम लोग क्या कर रहे हैं, हम लोग का हाँ इसको हम लोग क्या कर रहे हैं, सिक्सटी, सिक्सटी पार्ट में क्या कर रहे हैं, डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है। इस एंगल को भी सिक्सटी पार्ट में डिवाइड करें, एक डिग्री एंगल को हम लोग क्या करें, सिक्सटी, यहाँ पे सिक्सटी पार्ट में डिवाइड करें, तब हम लोग का यहाँ पे क्या होगा, जो हम लोग का वन डिग्री होगा वो आ, क्या हो जाएगा, सिक्सटी मिनट की इक्वल होगा, क्योंकि हम लोग यहाँ पे क्या कर रहे हैं, सिक्सटी पार्ट में डिवाइड कर रहे हैं। इसको हम लोग कैसे भी लिख सकते हैं, इसको हम लोग one degree equal to 60 और ये डैश, इस डैश का मतलब क्या होता है, मिनट, ठीक है। और यहाँ पे एक मिनट बराबर हम लोग जानते हैं कितना सेकंड होता है, 60 सेकंड होता है। इसको हम लोग क्या लिख सकते हैं, 1 मिनट को 60 और यहाँ पे डबल डैश हो जाएगा सेकंड। मिनट के लिए वो एक डैश होता है और, अ, सेकंड के लिए डबल डैश होता है, ठीक है। हम लोग इसको ज़्यादा देखेंगे, ऐसा लिखा हुआ हम लोग को नहीं मिलेगा, हम लोग को ऐसा लिखा हुआ ज़्यादा मिलेगा। ये आपको समझ में आने के आ जाए इसीलिए मैंने मैं आपके लिए ऐसा लिखा है मैंने, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं, अब हम लोग देखेंगे क्या, रेडियन मेजर। रेडियन मेजर होता क्या है, ठीक है, रेडियन मेजर होता क्या है, ये तो आपने डिग्री मेजर आपको समझ में आ गया। अब हम लोग देखते हैं रेडियन मेजर। रेडियन मेजर हम लोग का क्या है, देखिए जब हम लोग क्या करेंगे कि यूनिट रेडियस का सर्कल लेंगे, क्या करेंगे, एक यूनिट रेडियस का सर्कल लेंगे। यूनिट रेडियस का हम लोग ने क्या लिया, सर्कल लिया यूनिट रेडियस का, ठीक है। यूनिट, यूनिट मतलब क्या है, एक सेंटीमीटर या एक मीटर, लेकिन हम लोग यहाँ पे एक सेंटीमीटर का लेंगे तो बहुत छोटा सा दिखेगा, समझाने में थोड़ा कठिनाइयाँ होंगी, ठीक है। और एक मीटर का लेंगे तो बहुत ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। यूनिट मतलब क्या होता है, एक सेंट, एक सेंटीमीटर एक मीटर, कुछ भी आप ले सकते हैं, ठीक है। लेकिन मैं समझाने के लिए थोड़ा, थोड़ा सा मैं बड़ा लेकर बना रहा हूँ, ठीक है, ताकि आपको समझ में आ जाए। अब यहाँ पे समझते हैं, ये हम लोग का मान लेते हैं ओ, ओ है, यहाँ पे ए है, ठीक है। ये हम लोग का यूनिट रेडियस का क्या है, सर्कल है। अब हम लोग क्या करेंगे, यूनिट क्या करेंगे, यूनिट लेंथ का एक आर्क लेंथ लेंगे। मान लेते हैं यहाँ पे हम लोग का यूनिट लेंथ का आर्क लेंथ है, ठीक है, यहाँ पे यूनिट, ठीक है, ये भी यूनिट लेंथ का है 1 यूनिट, और ये भी कितना है, 1 यूनिट लेंथ का हम लोग का आर्क लेंथ है। अब इसको क्या करेंगे, यहाँ से यहाँ मिला देंगे। अब देखिए ये भी कितना होगा, यूनिट 1 यूनिट ही होगा, ठीक है। अब इसको हम लोग ने क्या किया, मिला दिया। तब इसके बीच में जो हम लोग का जो एंगल बनेगा, ठीक है, सेंटर पे जो एंगल बनेगा वो 1 रेडियन का क्या बनेगा, एंगल बनेगा। कितना, 1 रेडियन का एंगल बनेगा। ऊपर में जो सी है, ठीक है, यहाँ पे जो ऐसा रह के ऐसा लिखा हुआ है सी, ये किसको सी क्या है, रेडियन का हम लोग का सिंबल, ठीक है, रेडियस का छोटा सा सी रहेगा, ठीक है। रेडियन के प्लेस में हम लोग का हमेशा सी स्मॉल सी लिखा रहेगा, यहाँ पे रेडियन नहीं लिखा होगा, सी लिखा होगा, ठीक है, 1 के ऊपर सी मतलब कि 1 रेडियन। तो यहाँ फिर समझते हैं, 1 हम लोग ने क्या किया, one unit, one unit radius का हम लोग ने क्या किया, सर्कल बनाया, और 1 यूनिट लेंथ का हम लोग ने आर्क लेंथ भी लिया, और इसके इस कारण इसके बीच में जो, ठीक है, इसके सेंटर में जो, इसके कारण जो इसके सेंटर में जो एंगल बन रहा है वो कितना, कितना रेडियन का बनेगा हम लोग का, 1 रेडियन का एंगल बनेगा, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे मैं समझ, आपको समझाता हूँ। तब हम लोग यहाँ पे क्या, क्या लिख देंगे, angle subtended at the center by an arc of length 1 unit at the center of a unit circle is said to set said to a measure of 1 radian equal to क्या होगा, 1 रेडियन। इसको हम लोग ऐसे लिखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग समझते हैं, ठीक है, 1 रेडियन, ठीक है, 1 रेडियन जो होता है हम लोग का वो क्या होता है हम लोग का length of arc, length of arc upon में radius of circle, radius of circle, अब यहाँ पे देखिए, मान लेते हैं हम लोग का जो रेडियस है कितना है, आर है, और ये जो लेंथ है, आर्क लेंथ ही हम लोग का एल है, ठीक है। तो लेंथ हम लोग क्या हो जाएगा एल, और हम लोग का रेडियस क्या हो जाएगा आर। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखा जाए तो हम लोग का जो लेंथ है ये भी वन वन यूनिट का था वन, और रेडियस भी कितने यूनिट का था वन, तो हम लोग का कितना आ जाएगा वन आ जाएगा। तब हम लोग यहाँ पे लिखेंगे, तब हम लोग यहाँ पे लिख देंगे, यहाँ पे मैं आगे लिख देता हूँ आपको, आप लोगों के लिए, तब मैं आपके लिए लिख देता हूँ in a circle, in a circle of radius R and arc of length, arc of length L subtend an angle theta radian as the center. So we have, तब हम लोग का एक नया फॉर्मूला क्या बनी मिल गया, theta radian equal to L by R, ठीक है। यहाँ पे ध्यान से देखिए, जब हम लोग का किस सर्कल में जो हम लोग का रेडियस हो आ, कितना हो आर दिया, रेडियस कितना हम लोग का आर हो और लेंथ कितना हो एल हो, तो वो क्या होगा, वो तो उस सर्कल में जो एंगल फॉर्म होगा वो कितना थीटा रेडियन का एंगल हम लोग का क्या होगा, फॉर्म होगा, ठीक है। इस बात को याद रखिए, जब सर्कल में हम लोग का क्या आर्क लेंथ क्या एल हो और रेडियस क्या आर हो, तब जो सेंटर में एंगल हम लोग का जो ये होगा बनेगा वो थीटा रेडियन का एंगल बनेगा, ठीक है। इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा। अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं रेडियन में भी हम लोग का क्या होगा नेगेटिव। अगर हम लोग का मान लीजिए हम लोग का क्या है सर्कल है, अब यहाँ से हम लोग ऐसे कर देते हैं, अब हम लोग का क्या कर रहा है, अभी हम लोग का इधर घूम रहा है, अभी भी यहाँ पे क्या यूनिट लेंथ का है, यूनिट रेडियस है, यहाँ पे भी हम लोग का यूनिट लेंथ है। तब हम लोग का ये क्या होगा, देखिए अभी कैसे घूम रहा है, इधर पॉजिटिव सॉरी क्लॉकवाइज घूम रहा है हम लोग का, तो यहाँ पे क्या होगा नेगेटिव, क्या होगा हम लोग का नेगेटिव, नेगेटिव मतलब एंगल क्या होगा नेगेटिव में होगा। अब चलिए देखते हैं हम लोग रिलेशन, ठीक है, क्या देखते हैं रिलेशन बिटवीन, इसका मतलब क्या होता है बिटवीन, ठीक है, इसका मतलब क्या होता है between, between degree, degree and radian, किसके किसके बीच का हम लोग रिलेशन देख रहे हैं, डिग्री और रेडियन के बीच का हम लोग रिलेशन देख रहे हैं। तो चलिए समझते हैं डिग्री और रेडियन के बीच का रिलेशन क्या होता है। मान लीजिए हम लोग का क्या है सर्कल है, ठीक है, सर्कल है। अब यहाँ पे देखिए हम लोग का क्या है, मान लीजिए हम लोग ने क्या किया, हम लोग का सर्कल था, ठीक है, यहाँ ओ दे देते हैं और हम लोग यहाँ पे ए दे देते हैं, ठीक है, हम लोग का रेडियस है। यहाँ से हम लोग का ये क्या किया, घूमते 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 वापस यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो हम लोग ने क्या किया, अगर डिग्री का केस में देखा जाए तो अगर जब हम लोग का ये पूरा रोटेशन हो जाएगा तो एंगल बीच में कितना डिग्री का बनेगा, 360 डिग्री, 360 डिग्री का एंगल क्या होगा, फॉर्म होगा सेंटर में। लेकिन अभी हम लोग किसका देख रहे हैं, रेडियन का देख रहे हैं, किसमें, रेडियन का देख रहे हैं। जब हम लोग का यहाँ पे इन रेडियन लिख देते हैं ताकि आपको समझ में आए, ठीक है। रेडियन, रेडियन के केस में क्या होगा, जो हम लोग का, हम लोग ने देखा था क्या होता है, एल बाय आर ना, यहाँ पे, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हर बार आर्क लेंथ जो है वो क्या होगा, चेंज होते रहेगा, ठीक है। हर बार क्या होगा, हम लोग का आर्क लेंथ चेंज होते रहेगा। अगर हम लोग का, हम लोग जितना रेडियस है उतना ही यहाँ पे ले लेंगे, आर्क लेंथ ले लेंगे तो दोनों कैंसिल होकर वन हो जाएगा। लेकिन अगर स्ट्रेट ले लेंगे यहाँ पे, ठीक है, ऐसा ले लेंगे तो आर्क लेंथ हम लोग का बढ़ जाएगा, यहाँ ले लेंगे तो आर्क लेंथ अधिक हो, दूसरा हो जाए, उसका वैल्यू दूसरा होगा, यहाँ ले लेंगे तो आर्क लेंथ का वैल्यू दूसरा होगा। तो हम लोग क्या करेंगे, पूरे रोटेशन का हम लोग ले लेंगे आर्क लेंथ। तो यहाँ पे हम लोग का क्या होगा, देखिए सरकमफेरेंस है, ठीक है, ये सर्कल है तो ये क्या हो जाता है हम लोग का सरकमफेरेंस। तो सरकमफेरेंस क्या होता है हम लोग का, यहाँ पे उसी से हम लोग क्या करेंगे, निकालेंगे हम लोग का सरकमफेरेंस क्या होता है हम लोग का, सरकमफेरेंस टू पाई आर होता है, ठीक है, क्या होता है टू पाई आर. और रेडियस हम लोग का कितना है, रेडियस हम लोग का क्या है, आर है। अगर हम लोग इस फॉर्मूला में पुट करें, ठीक है, हम लोग का जो अभी लेंथ है, ये लेंथ क्या है सरकमफेरेंस की, क्योंकि हम लोग का आ, अभी क्या ले रहे हैं, पूरा रोटेशन को ले रहे हैं ना, यहाँ से घूमते घूमते यहाँ आया, तो ये हम लोग का सरकमफ्रेंस क्या होता है टू पाई आर, क्योंकि सरकमफ्रेंस भी हम लोग इसी को कहते हैं, ये ऊपर ये हम लोग का गोल सा है जो उसको, तब हम लोग यहाँ क्या करेंगे, इसका वैल्यू को पुट कर देंगे। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, चलिए पुट कर देते हैं, थीटा इक्वल टू एल कितना हो जाएगा, एल हो जाएगा टू पाई आर अपॉन में क्या हो जाएगा आर, आर से आर क्या होगा कैंसिल हो जाएगा, यानी कि जो रेडियन थे थीटा हम लोग का जो रेडियन वो कितना आ गया टू पाई, ठीक है, रेडियन, ठीक है, रेडियन यहाँ पे कर देता हूँ ताकि आपको समझने में आसानी हो। तो हम लोग का क्या हो गया, थीटा इक्वल टू कितना आ गया हम लोग का टू पाई आ गया, हम लोग का किस में आ गया रेडियन में, ठीक है, इक्वेशन इसको वन दे देते हैं। अब चलिए हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग आगे देखते हैं, अब हम लोग आगे देखेंगे। अब देखिए हम लोग का ये तो हम लोग का रेडियन में आया कि इधर कितना एंगल फॉर्म हो रहा है रेडियन में टू पाई। अगर हम लोग इसको डिग्री में देखें, तब जब हम लोग डिग्री में देखें थीटा क्या हो, जब डिग्री में हो, किस में हो डिग्री में, तब वो कितना डिग्री का एंगल फॉर्म करता है हम लोग जानते हैं 360 डिग्री का एंगल वो फॉर्म करता है सेंटर पे। हम लोग जानते हैं total angle of total angle in a circle कितना होता है हम लोग का 360 डिग्री का होता है। अब हम लोग क्या करेंगे, ले लेंगे equation from वन एंड टू, तो दोनों का हम लोग क्या करेंगे, देखिए दोनों के हम लोग का एंगल ही है, दोनों क्या एंगल ही हम लोग का, तो हम लोग क्या करेंगे टू पाई, ठीक है टू पाई, क्योंकि हम लोग को दोनों एंगल ही, तो हम लोग इसको इक्वल कर देते हैं two pi equal to three hundred sixty degree. अब यहाँ पे देखिए, अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे देखते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग देखते हैं रेडियन में और ये डिग्री में। अब यहाँ पे देखते हैं हम लोग क्या करेंगे, देखिए पाई सी मतलब ये रेडियन है ना, अब इसको हम लोग टू को इक्वल टू किधर भेज देंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। टू वन जा टू, ये कितना हो जाएगा टू वन जा टू, और ये हम लोग कितना हो जाएगा टू एट जा सिक्सटीन जीरो, तो हम लोग का कितना आ गया pi radian equal to one hundred eighty degree. तो अब यहाँ पे इस चीज़ को समझिए इसको, ठीक है। हम लोग का पहले हम लोग बचपन में क्या पढ़ते थे, पाई का वैल्यू ट्वेंटी टू बाय सेवन पढ़ते थे या थ्री पॉइंट वन फोर पढ़ते थे, लेकिन जब हम लोग का रेडियन का केस में हम लोग का पाई का जो वैल्यू होगा वो कितना होगा वन हंड्रेड एट्टी डिग्री, कितना होगा वन हंड्रेड एट्टी डिग्री। इससे हम लोग क्या कर सकते हैं, निकाल सकते हैं। जैसे कि अगर हम लोग बात करें आ, पाई हम लोग का कितना है वन हंड्रेड एट्टी डिग्री है, ठीक है। अगर हम लोग पाई बाय टू का बात करें तो कितना हो जाएगा pi eighty, one hundred eighty divided by two cancel हो जाएगा, टू वन जा टू, ये हो जाएगा टू नाइन जा एटीन, जीरो कितना आ गया नाइनटीन डिग्री आ गया। अगर हम लोग पाई बाय थ्री करें तो कितना आ जाएगा हम लोग का, कितना आ जाएगा हम लोग का one hundred eighty divided by three cancel हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री, थ्री सिक्स जा एटीन, जीरो कितना आ गया सिक्सटी डिग्री आ गया। इसी प्रकार से फोर करेंगे तो क्या होगा हम लोग का, हाँ फोर वन जा फोर, ये फोर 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 जा सिक्सटीन हो जाएगा, और फोर फोर जा सिक्सटीन और फोर फाइव जा ट्वेंटी, कितना आ गया फोर्टी फाइव डिग्री। तो हम लोग का टेबल जो हम लोग बचपन में पढ़ा था sine zero degree, sine sine thirty degree, sine forty five degree, sine ninety degree, तो अब हम लोग का क्या होगा, ये डिग्री डिग्री में नहीं रहेगा, अब क्या रहेगा, आ, कैसे रहेगा हम लोग का pi by two, pi by three, pi by four, इस टाइप से हम लोग का क्या रहेगा रहेगा पाई बाय सिक्स रहेगा, ठीक है। पाई बाय सिक्स का कितना हो जाएगा वैल्यू हम लोग का, पाई बाय सिक्स का वन सॉरी सिक्स ना, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा जीरो से सिक्सटी, जीरो से जीरो कैंसिल, सिक्स वन जा सिक्स, और ये क्या जाएगा सिक्स थ्री जा कितना हो जाएगा हम लोग का ये सिक्स सिक्स थ्री जा एटीन, ठीक है। यहाँ पे सॉरी जीरो नहीं लगेगा, सिक्सटीन ही होगा ना, तब यहाँ पे क्या होगा कैंसिल हो जाएगा पूरा। यहाँ पे थोड़ा मिस्टेक हो गया, पाई बाय सिक्स का क्या होगा value one hundred eighty degree divided by six, six one जा सिक्स, यहाँ पे क्या हो जाएगा सिक्स थ्री जा एटीन और ये जीरो कितना होगा थर्टी डिग्री। तो पाई बाय सिक्स होगा, अभी उस समय थर्टी डिग्री होता था, अभी क्या होगा पाई बाय सिक्स होगा टेबल में, ठीक है। पाई बाय फोर होगा, पाई बाय थ्री होगा, पाई बाय टू होगा, पाई होगा, ठीक है। इस बात को आप हमेशा याद रखिएगा। अभी टेबल जब हम लोग का वैल्यू था, हम लोग टेंथ क्लास में टेबल पढ़ा था, साइन जीरो का वैल्यू कितना आता है, साइन थर्टी का वैल्यू कितना था, टेन फोर्टी फाइव डिग्री का वैल्यू कितना था। अब हम लोग का क्या होगा, पाई में होगा, साइन पाई का वैल्यू कितना था, साइन पाई बाई टू का वैल्यू कितना था, कोस पाई बाई फोर का वैल्यू कितना होगा, पाई बाई फोर मतलब कितना, फोर्टी फाइव डिग्री, ठीक है। वैल्यू सब वही रहेगा, लेकिन बस डिग्री जो सिक्सटी डिग्री है उसके प्लेस में क्या आ जाएगा, पाई बाई थ्री आ जाएगा, और जो फोर्टी फाइव डिग्री उसके प्लेस में क्या आ जाएगा, पाई बाई फोर आ जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे ध्यान से देखिए, एक चीज़ ध्यान से देखिए, यहाँ पे हम लोग अब क्या करेंगे, इसको हम लोग अब क्या करेंगे, चेंज करेंगे। अगर हम लोग यहाँ पे इसको चेंज करेंगे, अगर हम लोग देखा जाए, अगर हम लोग को आ, वन रेडियन का वैल्यू जानना हो, ठीक है, वन रेडियन तो हम लोग कैसे निकालेंगे, यहाँ पे देखिए, इसको मैं रफ यहाँ से करके रफ कर देता हूँ, R O U G S, समझाने के लिए मैंने आपको बताया। यहाँ पे देखिए वन हंड्रेड एट्टी डिग्री, अब वन रेडियन का निकालेंगे तो क्या होगा, वन बाई एट्टी डिग्री, और जो पाई है वो क्या आ जाएगा, नीचे आ जाएगा, क्या आ जाएगा, नीचे। अगर हम लोग को इसको हमेशा याद रखेंगे, जब हम लोग को रेडियन से डिग्री में चेंज करना होगा तो हम लोग इसका फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। और अगर हम लोग को डिग्री का बात करें, ठीक है, pi C equal to one hundred eighty degree. अब वन डिग्री का बात करें, वन डिग्री का वैल्यू निकालें तो क्या होगा, one degree pi C upon में क्या आ जाएगा, देखिए इधर आ जाएगा तो कितना हो जाएगा, वन हंड्रेड एट्टी डिग्री। अभी क्या है, डिवाइड में हो जाएगा। जब हम लोग को डिग्री से किस में चेंज करना होगा, रेडियन में, तो ये वाला फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। याद रखिएगा, डिग्री से हम लोग को रेडियन में जाना होगा तो ये फॉर्मूला लगेगा, और रेडियन से डिग्री में बनाना होगा तो ये फॉर्मूला लगेगा, ठीक है। जैसे एग्जाम्पल में देख लेते हैं हम लोग, चलिए देख लेते हैं हम लोग फाइव रेडियन का देख लेते हैं, मान लेते हैं क्वेश्चन है, ठीक है, अंदाजे हम लोग मतलब कि एक हम लोग ने कोई भी ऐसी वैल्यू ले ली है, ठीक है। फाइव रेडियन को हम लोग किसमें कन्वर्ट करना है, डिग्री में, तो क्या हो जाएगा, चलिए देखते हैं। तो इसको हम लोग क्या करेंगे, देखिए फाइव रेडियन बराबर कितना होगा, वन रेडियन बराबर कितना डिग्री होता है हम लोग का, इतना होता है, ठीक है। तब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, इसको क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, किससे, फाइव को आ, आ, क्या करेंगे हम लोग, फाइव इंटू इसको मल्टीप्लाई करेंगे one hundred eighty divided by pi से क्या करेंगे हम लोग, मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आ, क्या हो जाएगा, यहाँ पे यहाँ पे फाइव इंटू इसका वैल्यू क्या हो जाएगा, ट्वेंटी टू बाय सेवन हो जाएगा, क्या हो जाएगा, ट्वेंटी टू बाय सेवन। इसको हम लोग क्या करेंगे, फाइव इंटू वन हंड्रेड एट्टी और यहाँ पे क्या हो जाएगा, ट्वेंटी टू इंटू सेवन। इसको हम लोग सॉल्व कर सकते हैं, ठीक है। सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। सॉल्व कर दीजिए, आप लोग जानते हैं टू वन जा टू, टू वन जा टू, यहाँ पे आ जाएगा टू नाइन जा एटीन जीरो। आप इसको आगे सॉल्व कर लीजिएगा, आपका आंसर आ जाएगा। क्योंकि आप आप बड़े हो चुके हैं, इसका आंसर मुझे आप बताइएगा कितना आएगा आंसर। आप इसको आपको मल्टीप्लाई करें और इलेवन से डिवाइड करें, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। किसमें चेंज हो जाएगा हम लोग का, हम लोग अभी रेडियन से किसमें चेंज कर रहे थे, डिग्री में, ठीक है। तो आपका आंसर क्या आ जाएगा, डिग्री में आ जाएगा, ठीक है। इसी तरह आप एक क्वेश्चन और बना के बता दीजिए मुझे। अभी आप क्या करेगा, टेन डिग्री को किस में बदलेगा, रेडियन में, और इसका आंसर आप मुझे बताइएगा, ठीक है। इसका भी आंसर बताइए और इसका भी आंसर मुझे बताइए। सो स्टूडेंट, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.